Hello and welcome everyone to this beautiful channel the E_Literate. आज की इस वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे important question answer for skuast NEET BSc nursing. इसमें वीडियो में हम आपके साथ cell के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस कर रहे होंगे। और आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए मैं आपको बता दूं, अगर कोई इस चैनल के ऊपर नया आया है, पहली बार आया है, तो इसी चैनल के ऊपर हम आपके लिए skuast, BSc nursing और नीट की जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं जो कि किसी भी एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जो ट्वेल्थ बेस्ड हो। सो हम स्टार्ट करते हैं question. Question number one, which one of the following element is responsible for maintaining turgor in cell? Potassium, sodium, magnesium, calcium. So answer is A, potassium. जो पोटाशियम एलिमेंट है ये प्रेजेंट होते हैं cell के अंदर और ये मैलिक एसिड के साथ कम्प्लेक्स से साथ कंपाउंड बनाता है और उसके साथ वो मिलके टर्गर प्रेशर को मेंटेन करता है cell के अंदर, स्टोमेटा के अंदर, और रेस्पिरेशन, प्लांट रेस्पिरेशन में हेल्प करता है। क्वेश्चन नंबर टू, इसका अगर हम दूसरा पार्ट और जो बाकी पार्ट है वो देख लें तो सोडियम में जो सोडियम जो है नॉन एसेंशियल एलिमेंट होता है प्लांट के लिए, और जो मैग्नीशियम है ये प्रेजेंट होता है क्लोरोफिल में, और जो कैल्शियम है ये स्ट्रक्चर बनाने में सेल वाल में प्रेजेंट होता है। सो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर हुआ potassium. Question number two, which among the following is not a prokaryote? Nostoc, Mycobacterium, Saccharomyces, Olistoria. So prokaryotic bacteria होते हैं आपको पता है, और यूकैरियोटिक दो टाइप के सेल्स होते हैं, और इसमें जो है इसकी आंसर है सैक्रोमाइसिस। सैक्रोमाइसिस यीस्ट जो फंगस है उसका दूसरा नाम है, और ये यूकैरियोटिक सेल है। और बाकी एग्जांपल जो ऑप्शन हैं उनकी बात करते हैं हम, उनमें जो नोस्टॉक और ओसिलेटोरिया हैं ये साइनोबैक्टीरिया हैं, जिनको हम ब्लू ग्रीन एल्गी भी बोलते हैं, ये प्रोकैरियोट हैं। और जो माइकोबैक्टीरियम है ये भी प्रोकैरियोट है, ये भी डिजीज़ काजिंग पैथोजन है। So question number three, which of the following component provide sticky character to the bacterial cell? Cell wall, nuclear membrane, plasma membrane, glycocalyx. So answer is glycocalyx. Slime layer होती है जो, उसको हम ग्लाइकोकैलिक्स भी बोलते हैं। ये प्रेजेंट होती है बैक्टीरियल सेल वाल के जो आउटर सरफेस पे प्रेजेंट होती है, और ये बैक्टीरियल जो सेल वाल है, सेल है उसको स्टिकी करेक्टर प्रोवाइड करती है और ताकि वो किसी भी होस्ट के साथ अटैच हो सके। सो बाकी ऑप्शंस की बात कर रहे थे, बाकी ऑप्शंस में सेल वाल का आपको फंक्शन पता है क्या होता है, उसको रिजिडिटी प्रोवाइड करती है। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो है ये प्रोकैरियोटिक सेल में, बैक्टीरियल सेल में प्रेजेंट ही नहीं होती, और प्लाज्मा मेम्ब्रेन है जो ये अलग करती है प्रोटोप्लास्ट को सेल के साइटोप्लाज्म को आउटर सरफेस से, आउटर इन्वायरमेंट से। So answer is D, glycocalyx.
Question number four, a protoplast is a cell without plasma membrane, without nucleus, undergoing division, without cell wall. Answer is protoplast is cell without cell wall. और बाकी ऑप्शंस की अगर हम बात करें तो न्यूक्लियस जो होता है उसको हम बोलते हैं साइटोप्लाज्म। सेल विदाउट न्यूक्लियस जो, जो आउटर जो मटेरियल बच जाता है विदाउट न्यूक्लियस इनसाइड सेल उसको हम बोलते हैं साइटोप्लाज्म, साइटोप्लास्ट। और undergoing. Question number five, when the centromere is situated in the middle of the two equal arm of the chromosome, the chromosome is referred as metacentric, telocentric, sub metacentric, acrocentric. इसके लिए आप इस स्लाइड में देख सकते हो कि अगर मिडल में होगा, इक्वल आर्म होगी और सेंट्रोमियर मिडल में होगा तो उसको क्या बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं मेटासेंट्रिक। और जो बाकी भी होते हैं सब मेटासेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक और टीलोसेंट्रिक, उनके क्या करेक्टरिस्टिक, सेंट्रोमियर, उनकी लोकेशन, उनमें सेंट्रोमियर की लोकेशन क्या होती है ये आप इस स्लाइड से देख ही सकते हो और इसको आप स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो ताकि आपको ये एग्जाम में काम आए। सो इसका आंसर हुआ metacentric. Question number six, the biosynthesis of ribosomal RNA occurs in ribosome, Golgi apparatus, microtubule, nucleolus. So answer is nucleolus. ये न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट होता है, डेंस बॉडी, डेंस स्ट्रक्चर होता है, डार्क कलर, तो उसको हम बोलते हैं न्यूक्लियोलस। उसके अंदर राइबोसोमल आरएनए की सिंथेसिस होती है। इसके लिए मैंने आपके लिए डायग्राम लाई है इसलिए कि आपकी विजुअल मेमोरी में अच्छे से आपको याद हो जाए। बाकी इसमें जो दिया गया आपको उतना डीप में नहीं जाना है, बस ये याद रखना है कि न्यूक्लियोलस के अंदर जो न्यूक्लियस के अंदर डेंस एरिया होता है उसके अंदर राइबोसोमल आरएनए की सिंथेसिस होती है। उसके बाद वो न्यूक्लियर पोर्स के, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन में जो न्यूक्लियर पोर्स होते हैं उनके जरिए वहाँ से बाहर निकल जाता है और साइटोप्लाज्म में चला जाता है, जहाँ पे वो बाद में प्रोटीन सिंथेसिस करता है। So question number seven, which of the following pair of organelle does not contain DNA? Chloroplast, vacuole. Chloroplast में तो होता है, पहला ऑप्शन नहीं होगा। Lysosome and vacuole, yes B answer is correct. Lysosome और वैक्यूल दोनों में डीएनए नहीं होता। Nuclear envelope and mitochondria, mitochondria में होता है डीएनए और माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। So option B is correct. Question number eight, the Golgi complex participates in respiration in bacteria, formation of secretory vesicle, fatty acid breakdown, activation of amino acid. So answer is B, secretion, formation of secretory vesicles. जो गोल्गी कम्प्लेक्स होता है उसका फंक्शन होता है वो, अ, सिक्रेटरी वेसिकल बनाता है, प्रोटीन या और जो भी लिपिड होता है उसकी ट्रांसपोर्ट के लिए, और हार्मोन्स वगैरह की ट्रांसपोर्ट के लिए भी होता है, और ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड फॉर्मेशन करता है गोल्गी बॉडीज़। और so option is B. Question number nine, Nissl bodies are mainly composed of nucleic acid and SER, DNA and RNA, proteins and lipids, free ribosome and RER. Answer is free ribosome and rough endoplasmic reticulum. जो निसल बॉडीज होते हैं, निसल ग्रेन्यूल्स होते हैं, ये प्रेजेंट होते हैं सेल बॉडी ऑफ न्यूरॉन में प्रेजेंट होते हैं। So question number ten, Which of the following are not secondary metabolite in plant? Morphine, codeine, amino acid, glucose, vinblastine, curcumin, rubber and gum. Answer is amino acid and glucose. ये बहुत ही कॉमन सेंस क्वेश्चन है। सेकेंडरी मेटाबोलाइट जो होते हैं वो ग्लूकोज और अमाइनो एसिड, ये तो हर ऑर्गेनिज्म में तकरीबन हर एक ऑर्गेनिज्म में प्राइमरी मेटाबोलाइट्स ही होते हैं, ये तो सेकेंडरी मेटाबोलाइट नहीं होंगे। बाकी जो भी हैं morphine, codeine, vinblastine, curcumin, rubber gums, ये सारे सेकेंडरी मेटाबोलाइट होते हैं प्लांट के अंदर। इनकी एग्जांपल भी आपको याद रखनी चाहिए, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होती हैं। Question number 11, which two functional group are characteristic of sugar? Carbonyl phosphate, carbonyl methyl, hydroxyl methyl, carbonyl and hydroxyl. Answer is D. Carbonyl जो ग्रुप होता है सी डबल बॉन्ड ओ और हाइड्रोक्सिल ग्रुप होता है ओ एच के साथ, और ये दोनों जो बॉन्ड है ये करेक्टरिस्टिक फीचर होते हैं शुगर के लिए। जैसे शुगर की एग्जांपल में हो गया ग्लूकोज, फ्रक्टोज, अगर आप उनके स्ट्रक्चर देखोगे तो उनमें ये दो बॉन्ड जो है ये करेक्टरिस्टिक फीचर होते हैं। So question number 12, which one of the following is most abundant protein in animal? Collagen, lectin, insulin, haemoglobin. Answer is collagen. In animal world जो मोस्ट अबंडेंट प्रोटीन है वो कोलेजन है, और अगर हम प्लांट की करें या टोटल वर्ल्ड की अगर हम बात करें उसमें अबंडेंट जो है वो है रूबिस्को। सो कोलेजन एक फाइब्रस प्रोटीन होता है जो प्रेजेंट होता है टिश्यू मैट्रिक्स में और बोन्स वगैरह में प्रेजेंट होता है, उनको रिजिडिटी प्रोवाइड करता है। So option is A. Haemoglobin है, ये ब्लड में प्रेजेंट होता है, इंसुलिन हार्मोन है। Question number 13, identify the basic amino acid from the following: glycerol, trypsin, glucose, lectin, inulin, insulin, chitin, cholesterol. So this may be by mistake wrong question. There is no basic acid in this. Basic acid की एग्जांपल, अमाइनो एसिड की एग्जांपल होती हैं लाइसिन, अर्जिनिन, हिस्टिडिन, वो आपको याद कर लेनी चाहिए, इसमें तो कोई भी नहीं है सभी ऑप्शन में से। Question number 14, collagen is fibrous protein, globular protein, lipid, carbohydrate. Collagen is fibrous protein, अभी हमने पिछले क्वेश्चन में डिस्कस किया है इसके बारे में। So question number 15, which one of the following statement is wrong? Cellulose is a polysaccharide, uracil is a pyrimidine, glycine is a sulfur containing amino acid, sucrose is a disaccharide. So answer is glycine is not a sulfur containing amino acid, so answer is C. जो सल्फर कंटेनिंग अमाइनो एसिड होते हैं उनकी एग्जांपल है सिस्टीन, मिथियोनिन और मिथियोनिन, ये आपको याद रखनी चाहिए, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। और बाकी जो भी स्टेटमेंट है, सेलुलोज जो है पॉलीसेकेराइड होता है, और जो यूरेसिल है ये पैरामिडीन होता है, और सुक्रोज जो है वो डाइसैकेराइड होता है, उसकी हाइड्रोलिसिस भी वो दो में टूट जाता है, फ्रक्टोज और glucose. Question number 16, the centriole undergo duplication during S phase, prophase, metaphase, G two phase. तो आंसर इज एस फेज। जो सेंट्रियोल है वो डुप्लीकेट होता है एस फेज के अंदर। जो भी इवेंट्स होते हैं सेल साइकिल के अंदर उनके आपके लिए इंपॉर्टेंट है एग्जाम में, उनमें से एक दो क्वेश्चन तो ज़रूर आते हैं, वो आप याद कर लेना। उसके लिए आगे मैं आपको एक, एक स्लाइड पे आपको बता भी दूंगा कौन से स्टेज पे कौन सा इवेंट होता है। Attachment of the spindle fibre to kinetochore of the chromosome become evident in anaphase, telophase, prophase, metaphase. So answer is metaphase.
जो स्पिंडल फाइबर है वो काइनेटोकोर पे अटैच एविडेंट कब हो जाता है, जब हमें दिखना कब शुरू हो जाता है, वो होता है मेटाफेज के अंदर। मेटाफेज के अंदर प्लेट बन जाती है यहाँ पे, metaphase plate. So answer is D. Question number 18, cells in the G naught phase enter the cell cycle, suspend the cell cycle, terminate the cell cycle, exit the cell cycle. Answer is D, exit the cell cycle. जो जी नॉट फेज होता है सेल के अंदर उसमें वो एग्जिट कर जाता है और बाद में री एंटर भी कर सकता है दोबारा। इसको हम क्विसेंट स्टेज भी बोलते हैं सेल के अंदर, सेल साइकिल के अंदर। और इसके अंदर जो इनकी प्लाइडी लेवल होती है, इनके क्रोमोसोम नंबर होते हैं टू एन जी नॉट के अंदर, और जी टू के अंदर फोर एन हो जाते हैं, और एस फेज़ के अंदर यहाँ पे जाके ये फोर एन हो रहे हैं। ये आपको ये भी याद रखना चाहिए, इंपॉर्टेंट है आपके लिए, एग्जाम में ये भी आता है क्वेश्चन। कहाँ पे टू एन, जी, जी वन में टू एन होता है और एम फेज़ में जाके यहाँ पे डिवीज़न हो जाती है। So next question, the fruit fly, question number 19, the fruit fly has 8 chromosome two N in each cell. During the interphase of the mitosis, if the number of the chromosome at G1 phase is 8, what would be the number of chromosome after S phase? ये आप इस यहाँ पे देख सकते हो कि इन्होंने बोला कि 8 क्रोमोसोम है जो two N in each cell, और जी वन फेज़ में, जी वन फेज़ में यहाँ पे कितने 8, और पूछ रहा है कि जब वो जी टू में आफ्टर एस फेज़ कितने होंगे, एस फेज़ के बाद फोर एन हो जाएंगे। सो 16 होगा आंसर, टू एन हो गया ना, टू एन से फोर एन मल्टीप्लाई बाई टू हो गए। So answer is 16। Question number 20, which stage of the meiotic prophase show terminalization of the chiasmata as its distinctive feature? Leptotene, zygotene, diakinesis, pachytene. Answer is diakinesis. So diakinesis में हो जाता है, कियास्मेटा विजिबल होता है जो वो डिप्लोटीन में होता है। और ये मैंने स्लाइड आपके लिए लाई है, आप इसको स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो। इसमें जो भी इवेंट्स हो रहे हैं, लेप्टोटीन में क्या होता है, जाइगोटीन में क्या होता है, ये आप याद कर सकते हो। ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, हाँ, एक क्वेश्चन इनमें से आता है हर बार, तो आप इसकी स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो। Question number 21, meiosis take place in meiocyte, conidia, gemmules, megaspore. Answer is megaspore. Megaspore के अंदर मियोसिस होती है जो कि टू एन से एन नंबर पे होता है, गैमेट्स फॉर्मेशन होती है मियोसिस के अंदर, आपको पता होगा। और जो बाकी हैं कोनिडिया, गेम्यूल्स, ये तो ये सेक्सुअल इनमें होते हैं, इनमें गैमेट्स तो फॉर्मेशन नहीं होती है, ये सेक्सुअल स्पोर वगैरह इनमें प्रोड्यूस होते हैं। और मियोसाइट में माइटोटिक डिवीजन होती है, इसमें मियोसिस नहीं होती। So answer is D, megaspore. Question number 22, which of the following stage of the meiosis involve division of centromere? Metaphase 1, metaphase 2, anaphase 2, telophase 2. Division of centromere किस में होती है? मैंने आपके लिए ये भी स्लाइड लाई है, इसके अंदर आपको इसको याद कर लेना है। जो सेंट्रोमियर डिवाइड होता है वो होता है एनाफेज 2 के अंदर। जो भी इवेंट्स होते हैं, मैंने आपको पहले भी बोला है कि आप जो भी इवेंट्स होते हैं सेल साइकिल के अंदर कौन सी स्टेज पे कौन सा होता है, ये आपको याद करने होंगे। एग्जाम के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से आते ही आते हैं। So answer is anaphase 2। तो क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर यहाँ पे, इसको भी आप स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो।
Question number 23, a non proteinaceous enzyme is lysozyme, ribozyme, ligase, deoxyribonuclease. Answer is ribozyme. ये एक्सेप्शन होती है, बाकी ऑल जो एंजाइम्स होते हैं वो प्रोटीनिशियस होते, होते हैं और एक्सेप्ट राइबोजाइम। जो राइबोजाइम है ये प्रोटीनिशियस नहीं होता है, बाकी जो भी हैं वो प्रोटीन होती हैं सारी एंजाइम। सो राइबोजाइम आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आपको याद रखना चाहिए। Question number 24, in RNA thymine is replaced by adenine, guanine, cytosine, uracil. Answer is uracil. Thymine replace हो जाता है आरएनए के अंदर यूरेसिल के अंदर, और ये किसके साथ बॉन्ड करता है? At G C, A double bond T G triple bond C. इनके अंदर एडिनिन और थाइमिन के अंदर डबल हाइड्रोजन बॉन्ड होता है और ग्वानिन और साइटोसिन के अंदर ट्रिपल बॉन्ड होता है, लेकिन जो थाइमिन की जगह यूरेसिल हो जाता है आरएनए के अंदर, सो इसके अंदर भी डबल बॉन्ड ये एडिनिन के साथ बनाएगा। So answer is D, uracil. Question number, so with this आज की वीडियो ख़त्म होगी और होप करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको कोई भी क्वेरी हो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो और अपनी सजेशन दे सकते हो, फीडबैक दे सकते हो कि आपको वीडियो में कुछ जो चीज़ समझ ना आई हो, और हमें अपना फीडबैक ज़रूर दें नीचे आपको वीडियो कैसी लगी, और आपको चैनल को सब्सक्राइब लाइक तो करना ही है। Thank you.